Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं boat warranty claim के बारे में। अगर आपके पास कोई भी boat का प्रोडक्ट हो, चाहे वो नेक बैंड हो या फिर ब्लूटूथ earphones हो या फिर ब्लूटूथ हेडफोन्स हो या फिर over the ear headphone, sound, neck band, earbuds, कुछ भी हो, boat का प्रोडक्ट होना चाहिए। और अगर आपको boat का प्रोडक्ट डैमेज है या फिर किसी भी प्रकार से वर्किंग कंडीशन में नहीं है और आपने हाल ही में लॉन्च परचेस किया है, वन मंथ एगो या फिर टू मंथ एगो आपने परचेस किया, आप चाहते हैं उसकी warranty claim कराना क्योंकि वो वर्क नहीं कर रहा है, तो warranty claim में क्या क्या प्रोसेस है, कितना चार्ज देना पड़ता है, ये सारी प्रोसेस आपको बताएंगे। फिलहाल मैं आपको एक बात यहीं पर बता देता हूँ, कोई भी चार्ज पे नहीं करना है आपको, सारा कुछ फ्री में प्रोसेस होता है। और मैंने बहुत से लोगों की warranty claim कराई है एंड आज की इस वीडियो में आपकी वारंटी भी क्लेम कराने वाला हूँ। मैं आपको हंड्रेड परसेंट कहता हूँ गारंटी के साथ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी warranty claim बहुत ही ईजिली से कर पाएंगे। पूरी प्रोसेस जानने के लिए इस वीडियो में एंड तक बने रहिए और अगर चैनल पर पहली बार आए तो इस वीडियो को देखने के बाद ही लाइक करिए, सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों warranty claim करने के लिए आपको सिंपली सर्च करना है boat warranty claim और ये boat warranty claim आप किसी भी गूगल ब्राउज़र या फिर क्रोम ब्राउज़र या फिर किसी भी ब्राउज़र पर आप सर्च कर सकते हैं। सिंपली आपको केवल boat डॉट सपोर्ट की वेबसाइट को ओपन करना है, boat warranty claim पर सर्च करके यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आ गया है boat वारंटी, जिस पर हम क्लिक करते हैं तो थोड़ा हमारा सर्च होता है, मतलब कि वेबसाइट ओपन होने वाली है। और वेबसाइट होना ओपन होने के बाद मेरे सामने ऑप्शंस आएंगे, उनमें से सबसे पहला जो हमारा ऊपर ऑप्शंस हो, होने वाला है, यहाँ पर लिखा है check status, warranty, walk in service या फिर रजिस्टर्ड कंप्लेंट। तीन ऑप्शंस हैं, मतलब आप किस पर क्लिक करना चाहते हैं। तो हमको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, रजिस्टर अ कंप्लेंट। और जैसे हम रजिस्टर अ कंप्लेंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अभी मेरे सामने एक फॉर्म ओपन होकर आएगा और ये फॉर्म हमारा है जो कि सिंपली आपको करना ही है। तो यहाँ पर सिलेक्ट प्रोडक्ट ग्रुप करना है। तो जो मेरा सिलेक्ट प्रोडक्ट ग्रुप है वो मेरा जो है वायरलेस ईयरफोन है या फिर आप हेडफोन है, कुछ भी जो भी आपका मतलब है सिस्टम, उस पर आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं मेरा वायरलेस ईयरफोन है तो इस पर हम क्लिक करते हैं और ऊपर हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है ब्लूटूथ earphones. तो मेरा ब्लूटूथ earphones है तो सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर हमको क्लिक करना है ब्लूटूथ earphones वाले पर। ये आप देख रहे हैं ब्लूटूथ earphones और हेडफोन्स, इस पर क्लिक करना है। नीचे आपको पिन कोड मिलेगा, तो पिन कोड में आपको सॉरी जो आपको मॉडल नंबर डालना है, सॉरी पिन कोड तो उसके नीचे डालना है। मॉडल नंबर में हम अपना जो हेडफोन का मॉडल नंबर है वो एग्जैक्ट सेम कलर के साथ डालना है। तो यहाँ पर मेरा जो मॉडल नंबर है boat रॉकर्स थ्री थ्री ज़ीरो और ये थ्री थ्री ज़ीरो हमारा रैंगिंग रेड कलर्स के साथ है, तो हमको रैंगिंग रेड ही क्लिक करना है। उसके नीचे हमारा ऑप्शन था पिन कोड, यहाँ से आपका पिन कोड डालकर ये बताएगा कि आपको किस मतलब सर्विस सेंटर में जाना पड़ेगा या फिर आपका यहीं पिकअप होगा। तो यहाँ पर मेरा तो पिकअप यहीं हो जाएगा क्योंकि मेरे यहाँ कोई रेस्ट्रिक्ट एरिया नहीं है। आपके सामने हो सकता है कि सर्विस सेंटर की लिस्ट आ जाए तो आपको मतलब सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। जी हाँ, ऐसा कंपनी का कहना है। यहाँ पर मेरे सामने फॉर्म आ गया है, ये कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। मेरी इन्फॉर्मेशन एक ही बार में पूरी भर जाएगी। तो सिंपली ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, मोबाइल नंबर, सिटी और ईमेल वगैरह, ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आप ईजिली से फिल कर सकते हैं। आपके शहर से मैं फर्रुखाबाद से हूँ तो मैं फर्रुखाबाद यहाँ पर फिल कर देता हूँ, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट वगैरह लगता है।
सारा ये मेंशन करने के बाद नीचे का जो हमारा कॉलम है कि हमने कहाँ से परचेज़ किया, हमने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। फिर पूछता है कि हमारा क्या दिक्कत है, तो वन साइड नॉट वर्किंग मुझको ये फिल करना है। देन यहाँ पर पूछता है कि डिस्क्रिप्शन में लिखिए कि आपकी एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है, तो मेरी जो एग्जैक्ट प्रॉब्लम है वो हम डिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं। यहाँ पर simply one side not working लिखने के बाद यहाँ पर हमको डेट फिल करना होगा कि हमने किस डेट में इसको परचेज़ किया था। हमने इसको छः अक्टूबर में परचेज़ किया था, हम उसकी डेट को फिल कर देते हैं। तो सिंपली यहाँ पर हमने अपनी डेट भी फिल कर दिया। मेरे सामने ऑप्शन आएगा इनवॉइस। इनवॉइस हमको देना बहुत ज़रूरी है। इनवॉइस कैसे निकलती है, चलिए हम आज इसी वीडियो में इसको भी ऐड कर लेते हैं, नहीं तो हमने इसके डेडिकेटेड अलग वीडियो बनाई है। अगर आपको डिटेल में जाना है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। हमने अमेज़ॉन को अपना ओपन किया जहां से हमने इसको परचेज़ किया है। अमेज़ॉन ओपन होने के बाद जो हमारा प्रोडक्ट का ऑर्डर डिटेल है उस पर क्लिक करना होगा और ऑर्डर डिटेल पर क्लिक करने के बाद मेरे सामने अभी एक ऑप्शन आएगा, थोड़ा इंटरनेट स्लो होता है तो कोई बात नहीं, वेट करते हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया है download invoice view order details, तो हमको डाउनलोड इनवॉइस पर क्लिक करना है। यहाँ पर डाउनलोड इनवॉइस पर जैसे हम क्लिक करेंगे हमारे सामने अभी ऑप्शन आएगा इनवॉइस और वारंटी से, तो आप इनवॉइस भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इनवॉइस को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको अपने वही वाले सेक्शन पे आ जाना है जो कि आपका पेज है, जो आपने अभी जहाँ पर हम अपने फॉर्म को फिल कर रहे थे। तो सिंपली हम अपने फॉर्म वाले ऑप्शन पर आ गए हैं और यहाँ पर हमको अपनी इनवॉइस दे देनी है जो कि हमने इनवॉइस लगाई थी, हमने इनवॉइस दे दी है डाउनलोड करने के बाद। और I am not robot पर क्लिक करके इस तरीके से हम फॉर्म को फिल कर देते हैं। तो हमारी जो कंप्लेंट है वो रजिस्टर हो चुकी है। आप देख रहे हैं complaint successfully edit your ticket number is, ये है मेरा टिकट नंबर, ये आ गया है। अब आपका भी इसी तरीके से टिकट नंबर आएगा और इस टिकट नंबर को आप ट्रैक भी कर सकते हैं थर्ड वाले ऑप्शन से, जहाँ से आपने वेबसाइट ओपन की थी, ट्रैक your product या फिर जो भी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हो सकता है आपको पूरी जानकारी मिली हो कि कैसे आप boat के किसी प्रोडक्ट की कंप्लेंट रजिस्टर कर सकते हैं, और मैंने पूरी कोशिश की आपको डिटेल में बताने की। देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर पर ये मैसेज भी आ जाएगा कि आपकी जो कंप्लेंट रजिस्टर हो चुकी है और आपका प्रोडक्ट एक दो दिन में पिकअप हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं, और आपको इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे Instagram पर कनेक्ट कर सकते हैं, Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन पूछ सकते हैं। ये आप देख रहे हैं मेरे user name Nirmal Gupta seven two three seven. तो आज के इतना ही, मिलते हैं आपसे और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।